हेलो स्टूडेंट्स, हम जो अपना चैप्टर है photosynthesis in higher plants, plant physio का जो चैप्टर है वो हम डिस्कस कर रहे थे। उसमें हमने photosynthesis का बेसिक है वो पढ़ लिया था कि भाई photosynthesis की जो process है वो कैसे चलती है, कौन कौन से एलिमेंट्स है वो नेसेसरी है, डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन क्या होती है और कौन से पार्ट में डार्क रिएक्शन जो process है वो चलेगी, कौन से पार्ट में लाइट रिएक्शन है, लीफ का कौन सा पार्ट है उसमें लाइट रिएक्शन की process चलेगी, वो सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। आज की जो क्लास होगी उसमें हमें डिस्कस करना है कि भाई कौन कौन से एविडेंसेस है, कौन कौन से experiments किए गए photosynthesis की process को प्रूव करने के लिए कि भाई photosynthesis में ऑक्सीजन रिलीज होती है या फिर photosynthesis सिर्फ ग्रीनिश पार्ट होता है लीव्स का उसी के अंदर होगी, या फिर जो एच टू है water है उसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है, क्लोरोफिल पिगमेंट होता है। तो ये सारी की सारी बातें प्रूव करने के लिए अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग experiments किए और फिर ये चीज वेरीफाई की गई कि हाँ भाई photosynthesis में carbon dioxide भी जरूरी है, ग्रीनिश कलर भी जरूरी है, क्लोरोफिल भी जरूरी है, ऑक्सीजन भी रिलीज होती है और ग्लूकोज फॉर्मेशन भी होती है। इसके अलावा water की रिक्वायरमेंट भी पड़ती है जो photosynthesis की process है उसमें, और सनलाइट है वो भी नेसेसरी है। तो अलग-अलग जो experiments दिए गए हैं इस process पे जो किए गए उन्हीं सारे experiments की डिटेल आज हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है। तो सबसे पहले जो experiment है ये टेंथ क्लास में भी आपने पढ़ा है, vearigated leaf experiment, जो starch का यूज करके किया जाता है कि भाई starch उस लीफ में ऐड करने के बाद वो ब्लूइश कलर देता है। ये experiment टेंथ में भी आपने किया होगा। तो इसमें क्या वेरीगेटेड लीफ कौन सी होगी, जो आधी लीफ येलो इस कलर की है, कुछ उसमें ग्रीनिश पार्ट प्रेजेंट होगा, उस टाइप की लीफ होती है, उसको वेरीगेटेड लीफ बोलते हैं। तो इसमें क्या किया गया कि भाई एक वेरीगेटेड लीफ ली, तो जिसमें ग्रीनिश पार्ट था उस पर सनलाइट पड़ेगी, और सनलाइट पड़ेगी तो फिर क्या होगा, वहां पे सनलाइट पड़ेगी तो photosynthesis की process कंप्लीट होगी, क्योंकि ये CO2 को भी एब्जॉर्ब कर रही है, इसके अलावा water भी मिल रहा है और सनलाइट है वो भी इसके ऊपर मतलब जो इसका ग्रीनिश पार्ट है वो उस सनलाइट की वजह से जो क्लोरोफिल पिगमेंट है उसको एक्टिव करेगा और फिर आगे ये process चलेगी। तो इसमें क्या किया गया, एक तो वेरीगेटेड लीफ ली गई, उसमें photosynthesis की process देखी गई, photosynthesis process को हुई या नहीं हुई इसके लिए टेस्ट करने के लिए कौन किस चीज का यूज किया गया, starch का यूज किया गया। starch solution में उस लीफ को ऐड करके देखा गया और जो लीफ है starch टेस्ट करने के बाद वो ब्लूइश कलर की हो जाएगी, जो ग्रीनिश पार्ट था वो सारा का सारा कंप्लीट सारा पार्ट वो ब्लूइश कलर का हो जाता है। दूसरा उसने क्या करके देखा कि एक लीफ ली, एक लीफ ली उस जो साइंटिस्ट था उसने, और फिर क्या किया, उन्होंने किया कि भाई जो आधा पार्ट है लीफ का, इतना पोर्शन है, इसको एक ब्लैक कलर का जो कोई भी कपड़ा लिया या पेपर लिया, उससे इस पार्ट को ढक दिया और इस पे सनलाइट नहीं पड़ पाई। जो सनलाइट है वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाई क्योंकि इसको हमने क्या कर दिया, कवर अप कर दिया है। कवर अप करने के बाद सनलाइट नहीं पड़ रही और इतना जो पोर्शन है लीफ का, इस पे सनलाइट पड़ रही है, तो इसमें photosynthesis हो रही है और इसमें नहीं हो रही क्योंकि सनलाइट नहीं पड़ रही। तो सनलाइट नहीं पड़ रही तो photosynthesis नहीं होगी। तो जो जिस पार्ट को हमने कवर किया ब्लैक कलर के पेपर से, उसमें photosynthesis नहीं हुई और जो पार्ट ओपन था, ओपन इन्वायरमेंट में था, उसके अंदर जो photosynthesis की process है वो कंप्लीट हुई। तो ये चीज क्या शो कर रही है कि सनलाइट पड़ेगी लीफ के ऊपर, water और CO2, water है वो रूट्स के थ्रू प्लांट एब्जॉर्ब करेगा और CO2 है वो एयर से एब्जॉर्ब करता है प्लांट। तो जो सनलाइट है वो भी क्या है, नेसेसरी है। और ये टेस्ट किस, कौन सी चीज को यूज करके, starch है उसके starch केमिकल में लीफ को ऐड किया गया और फिर देखा गया कि लीफ का कलर अगर चेंज हो रहा है, ब्लूइश कलर की लीफ हो रही है तो उसमें photosynthesis हुई है। और जो जिस पार्ट, जो पार्ट है जो ब्लैक ब्लूइश कलर का नहीं हुआ, उसका मतलब उसके अंदर photosynthesis process नहीं हुई। तो वेरीगेटेड लीफ ले लो या फिर सिंपल लीफ लेके उसको कवर अप कर दो और फिर उसके जो starch solution है उसमें ऐड करो लीफ को। अगर वो ब्लू कलर दे रही है तो उसमें photosynthesis हुआ है, अगर ब्लूइश कलर नहीं दे रहा लीफ का कोई भी पार्ट तो उस जगह पे photosynthesis नहीं हुआ। जो ग्रीन पार्ट है उसके अंदर photosynthesis होगा, ग्लूकोज फॉर्मेशन होगा, फूड फॉर्मेशन होगा और फिर नॉन ग्रीन पार्ट के पास थ्रू the xylem जो प्लांट है वो फूड को ट्रांसफर कर देता है। तो vearigated leaf experiment में ये बताया गया कि एक तो सनलाइट है वो नेसेसरी है प्लांट के लिए, दूसरा जिस भी पार्ट में photosynthesis हुई होगी उसको हम starch solution के थ्रू वेरीफाई कर सकते हैं। इस जो vearigated leaf experiment में इसमें यही दो चीज बताई गई थी। You may have carry have carried out the experiment to look for starch formation in two leaves, a variegated leaf or a leaf that have partially covered with black paper. क्या बोला गया है कि भाई starch फॉर्मेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि ग्लूकोज starch भी किसका कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म होती है, तो कार्बोहाइड्रेट फॉर्मेशन हो रही है कि नहीं हो रही। तो उसने क्या किया, एक वेरीगेटेड लीफ ली और एक लीफ लेके उसको ब्लैक पेपर से कवर कर दिया एंड एक्सपोज टू लाइट, उस पर सनलाइट एक्सपोज की गई। क्या होगा, वेरीगेटेड लीफ का जो ग्रीनिश पार्ट है उसके अंदर क्या होगी, photosynthesis होगी। और जो सिंपल लीफ हमने ली है, ये हमने कोई एक लीफ ले ली।
और इसको जो ब्लैक पेपर से इसको कवर अप हमने कर दिया, उसको क्या, उसके अंदर जो photosynthesis की process है वो नहीं होगी और बाकी के अंदर होगी। वही दो चीज यहाँ पे बता रहे हैं। On testing these leaves the for the presence of starch it was clear that photosynthesis occur in only in the green part of the leaves in the presence of light. Light की प्रेजेंस में जो सिर्फ ग्रीनिश पार्ट है लीफ का उसी के अंदर photosynthesis होगा, चाहे वेरीगेटेड लीफ के अंदर देख लो, चाहे फिर वो लीफ जिसको हमने एक ब्लैक पेपर से कवर किया है उसके अंदर ये चीज चेक कर सकते हो। तो ओवरऑल क्या बताया कि प्लांट का ग्रीन कलर होना जरूरी है, साथ में सनलाइट का एक्सपोजर होना भी जरूरी है। सनलाइट होगी तो ही photosynthesis होगी और ग्रीन पार्ट होगा तो ही photosynthesis होगा। vearigated leaf experiment इसमें बताया गया है कि भाई सनलाइट जरूरी है, ग्रीन पार्ट जरूरी है photosynthesis process को कंप्लीट करने के लिए। अगर photosynthesis हुई है, इस चीज को टेस्ट कैसे करें, starch solution के थ्रू हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। अगर starch solution में हम लीफ को ऐड करेंगे तो उसका कलर ब्लूइश कलर का आना चाहिए। अगर ब्लूइश कलर हो रहा है लीफ का तो इसमें photosynthesis process हुई है। इस experiment में यही चीज समझाई गई है। ये देखिए यहाँ पे ये जितना भी येलोइश पोर्शन है वेरीगेटेड लीफ का, इसके अंदर photosynthesis नहीं हुई, सिर्फ ग्रीनिश पार्ट में photosynthesis हुई है। क्योंकि starch टेस्ट जब हुआ, यहाँ पे starch टेस्ट जब किया गया तो क्या किया, जो ग्रीनिश पार्ट था सिर्फ वही क्या हुआ, ब्लूइश कलर में कन्वर्ट हुआ। तो यही चीज क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सनलाइट की प्रेजेंस में ग्रीनिश पार्ट है वही photosynthesis करेगा और कोई भी जो नॉन ग्रीन पार्ट है वो उसमें photosynthesis process नहीं होती है। फिर सेकंड experiment है KOH experiment. ये भी आपने टेंथ क्लास में किया था। KOH experiment के थ्रू क्या समझाया गया है कि भाई KOH experiment है, इसमें जो KOH है ये CO2 को एब्जॉर्ब करता है। KOH है वो CO2 को एब्जॉर्ब करता है। तो क्या किया गया, एक टेस्ट ट्यूब लेंगे हम, उसमें KOH के क्रिस्टल्स है वो डाल देंगे या फिर KOH solution बना के कॉटन के अंदर उसको मिक्स करके, मतलब कॉटन उस सॉल्यूशन को सोख लेगी और फिर उस टेस्ट ट्यूब पे हम रख देते हैं और उसमें एक लीफ है उसको भी हम क्या करेंगे, उस लीफ को ऐड करेंगे। देखो यहाँ पे दिखा रखा है कि हमने क्या किया, potassium hydroxide यहाँ पे ऐड कर दिया, KOH है वो हमने यहाँ पे ऐड कर दिया और एक लीफ भी इस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने ऐड कर दी है। यहाँ पे क्या हुआ, जो carbon dioxide है वो यहाँ पे नहीं मिल रही है, जो carbon dioxide है लीफ को वो यहाँ पे नहीं मिल रही है क्योंकि ये ऊपर से क्या इसको क्लोज किया गया है।
Carbon dioxide नहीं मिलेगी तो प्लांट है वो photosynthesis नहीं कर सकता, क्योंकि प्लांट को किस चीज की CO2 की रिक्वायरमेंट पड़ती है photosynthesis के लिए। तो KOH experiment में यही बताया गया है कि जो के KOH experiment है ये के CO2 को एब्जॉर्ब कर लेता है। दूसरा जो लीफ है उसको भी CO2 चाहिए, लेकिन उसको CO2 नहीं मिल रही है तो photosynthesis process नहीं होगी। KOH experiment में ये चीज बताई गई है कि भाई KOH है वो खुद भी CO2 को एब्जॉर्ब करता है और प्लांट लीव्स को भी किसकी जरूरत पड़ती है, CO2 की जरूरत पड़ती है। लेकिन जो CO2 वहां उस टेस्ट ट्यूब के अंदर प्रेजेंट थी उसको सारे को कौन एब्जॉर्ब कर लेगा, KOH है जो potassium hydroxide है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। लीफ के लिए कुछ बचा नहीं, यहाँ पे photosynthesis की process नहीं होगी। और photosynthesis की process नहीं हो रही तो फिर क्या starch फॉर्मेशन भी नहीं होगी। और starch टेस्टिंग के थ्रू हम इस चीज को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि भाई ये यहाँ पे starch टेस्टिंग जो starch solution उसमें लीफ ऐड करेंगे तो उसका ब्लू कलर नहीं हुआ, ब्लू कलर नहीं हुआ तो इसका मतलब वहां पे photosynthesis process भी नहीं हुई। तो ओवरऑल ये क्या बता रहा है कि photosynthesis के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होगी, CO2 की रिक्वायरमेंट होगी, CO2 necessary है। अगर CO2 नहीं प्रेजेंट होगी तो photosynthesis की process नहीं चलेगी। लास्ट जो experiment था vearigated leaf experiment, उसमें बोला गया था सनलाइट होनी जरूरी है, प्लांट का ग्रीन पार्ट होना जरूरी है। KOH experiment में बताया कि जो CO2 है वो नेसेसरी है जो photosynthesis की process है उसके लिए। Another experiment you may have carried out, there are part of leaf enclosed in a test tube containing some KOH soaked uh, cotton. क्या किया गया, एक टेस्ट ट्यूब ली गई, उसमें एक लीफ को अनक्लोज कर दिया और साथ में उस KOH से एक कॉटन ली, कॉटन का पार्ट लिया कुछ और उसके अंदर KOH solution mix कर दिया और वो भी उस टेस्ट ट्यूब के अंदर ही रख दी। While the other half expose of air, दूसरा पार्ट देखो ये बाहर है लीफ का, एक लीव्स का पार्ट अंदर कर दिया और दूसरी लीव जो वो बाहर है। The setup is then placed in the light for some time, light के प्रॉपर सनलाइट आ रही है उस जगह पे उसको रख दिया है। On the testing for the presence of starch later in the two parts of leaf, फिर जो starch फॉर्मेशन हुई या नहीं हुई इसके लिए हमने starch टेस्ट किया, जो कि हम वेरीगेटेड लीफ वाले experiment में भी कर रहे थे। You must have found the exposed part of leaf tested positive for starch. जो ये बाहर वाला पार्ट है लीफ का, ये क्या मिलेगा, ब्लूइश कलर शो करेगा। starch solution का जो टेस्ट होगा वो पॉजिटिव आएगा इसके अंदर, और जो अपना दूसरा जो अंदर वाला पार्ट है जिसके अंदर जो टेस्ट ट्यूब के अंदर जो लीफ है उसके अंदर जो starch टेस्ट करेंगे वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। जो टेस्ट ट्यूब में लीफ है उसका starch टेस्ट किया हमने तो वो नेगेटिव आएगा क्योंकि वहां पे photosynthesis नहीं हुई, उसका ब्लू कलर नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वहां पे CO2 नहीं थी। जो पार्ट हमने बाहर रखा प्लांट का, टेस्ट ट्यूब से बाहर रखा, उस पार्ट को अगर हम starch टेस्ट करेंगे, उस लीफ का starch टेस्ट करेंगे तो उसमें क्या होगा, उसमें जो ब्लूइश कलर है वो हो जाएगा, जो लीफ है हमारी उसका ब्लू कलर हो जाएगा और वो पॉजिटिव शो करेगी। starch solution का जो experiment है उसमें अपना जो process है, कलर चेंज होगा उसका, ब्लूइश कलर का होगा क्योंकि वहां पे एयर से इसने CO2 absorb कर ली, लेकिन टेस्ट ट्यूब वाले के पास CO2 नहीं पहुंची। तो KOH experiment के थ्रू क्या बताया जा रहा है कि भाई CO2 है वो नेसेसरी है किस लिए, photosynthesis के। आपको इतना याद रखना है कि कौन से experiment में किस चीज की नेसेसिटी को बताया गया। जैसे कि vearigated लीफ वाले में बताया गया कि सनलाइट और ग्रीनिश पार्ट चाहिए प्लांट का, KOH experiment में बताया कि CO2 है वो नेसेसरी है photosynthesis के लिए। फिर आते हैं नेक्स्ट experiment पे, जोसेफ प्रिस्ले। जोसेफ प्रिस्ले ने ये बताया था कि भाई जो ग्रीनिश ग्रीन प्लांट है वो उसकी ग्रोथ में एयर कहीं ना कहीं हेल्प करती है। ये carbon dioxide, oxygen gases को अलग नहीं कर पाया, तो इन्होंने सिर्फ इतना बताया कि भाई जो एयर है उसके अंदर कोई चीज ऐसी जरूर है जो प्लांट्स की ग्रोथ को अनहांस कर रही है, उसको बढ़ा रही है, उसकी ग्रोथ में हेल्प कर रही है, एसेंशियल रोल प्ले कर रही है। तो इन्होंने क्या किया, दो एक बाल बेलजार लिया, उसमें क्या किया, एक कैंडल है, एक कैंडल जला के वो रख दी और साथ में एक माउस, एक माउस भी उसके अंदर रख दिया। एक बेलजार लिया, उसके अंदर माउस रख दिया, दूसरा उसके अंदर उन्होंने एक कैंडल है वो जला के रख दी। कुछ टाइम बाद देखा तो जो कैंडल थी वो भी बुझ गई और जो माउस था वो भी क्या हो गया, मर गया। तो उन्होंने क्या देखा कि भाई आ, कोई ना कोई ऐसी चीज रिलीज हो रही है आ, कैंडल के जलने पे जो जिसकी वजह से माउस है वो मर गया, और माउस भी कोई ना कोई एक ऐसी चीज रिलीज कर रहा है जिसकी वजह से कैंडल बुझ गई। जोसेफ प्रिस्ले ने 1970 में experiment किया, उसमें क्या किया, उसने एक बेलजार लिया, उसके अंदर उस बेलजार के अंदर एक कैंडल रख दी जलाकर और एक माउस रख दिया।
कुछ टाइम बाद जब वो देखता है तो माउस है वो भी मर जाता है और कैंडल है वो भी बुझ जाती है। फिर उसने यहाँ तक का process हो गया कि भाई जो कैंडल थी वो भी बुझ गई, तो उसने क्या देखा, कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर है जिसकी वजह से जो माउस है वो मर गया है और कैंडल है वो बुझ गई है। ठीक है, माउस भी कोई ना कोई एक ऐसी चीज रिलीज कर रहा है जिसकी वजह से कैंडल बुझ गई, और कैंडल के जलने पे भी कोई ना कोई ऐसा हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज हो रहा है जिसकी वजह से माउस, माउस है उसकी डेथ हो गई। Joseph Priestley in uh, 1770 performed a series of experiments that revealed the essential role of air in the growth of green plant. उसने सिर्फ एक experiment नहीं किया, इसके बाद एक experiment और किया, वो भी देखेंगे आगे। उन्होंने अलग-अलग experiments किए जिसमें उन्होंने बताया कि भाई प्लांट की ग्रोथ के लिए एयर है वो असेंशियल है, मतलब एयर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उसकी ग्रोथ में। वो अलग-अलग गैसेज के बारे में नहीं बताया उन्होंने, उन्होंने सिर्फ बताया इतना कि भाई एयर कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, ना कि उन्होंने ये बोला कि ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, CO2। उन्होंने मिक्सचर के बारे में बताया सिर्फ। Priestley observed that a candle burning in a closed space, a bell jar, uh, soon gets extinguished. उन्होंने क्या देखा कि एक, एक बेल, बेलजार लिया, उसके अंदर एक कैंडल रखी और उसको जलाया, लेकिन कुछ टाइम बाद ही वो बुझ जाती है। Similarly mouse would soon suffocate in the close space. और क्लोज स्पेस था, उसके अंदर जो माउस रखा था उसने experiment के लिए, वो भी सफोकेशन के द्वारा मर जाती। जो बेलजार लिया था उसमें मोमबत्ती जलाई, वो भी बुझ गई, जो माउस रखा वो भी मर गया। तो कोई ना कोई ऐसी चीज दोनों से रिलीज हो रही है जो एक दूसरे के ऊपर इफेक्ट पहुंचा रही है। फिर उन्होंने दूसरा experiment किया। दूसरे experiment में क्या किया उन्होंने, एक प्लांट भी रख दिया, जो बेलजार था उसके अंदर एक प्लांट रख दिया, एक माउस रख दिया और कैंडल है वो भी उसके अंदर जलाकर रख दी। उन्होंने दूसरा जो experiment किया उसमें एक जो मिंट प्लांट लिया था मेनली उन्होंने, तो मिंट प्लांट लिया, उसको रख दिया, एक मोमबत्ती जला के रख दी और दूसरा एक माउस भी रख दिया। कुछ टाइम बाद जब वो मेजर करते हैं तो वो चीज एज it is उनको मिल जाती है। ना तो माउस के ऊपर कोई इफेक्ट पड़ता है, वो भी सरवाइव कर रहा है, ना ही मोमबत्ती के ऊपर, वो भी आराम से जल रही है, और ना ही प्लांट के ऊपर कोई इफेक्ट पड़ रहा है। तो उन्होंने क्या कंक्लूड किया, उन्होंने कंक्लूड किया कि भाई एयर है वो जरूरी है किस लिए, एनिमल्स के लिए भी, प्लांट के लिए भी, साथ में किसी चीज को जला रहे उसके लिए भी। उन्होंने ये नहीं बताया कि ऑक्सीजन जरूरी है या CO2 जरूरी है, उन्होंने गैसेज का मिक्सचर ही बताया कि भाई जो एयर है वो जरूरी है किसी चीज को जला रहे हैं उसके लिए भी, एनिमल सरवाइव कर रहे हैं उसके लिए भी, और साथ में जो प्लांट है वो भी एज it is survive कर रहा है उसके लिए भी एयर है वो असेंशियल है। He concluded that a burning candle or an animal that breathe the air both somehow damage the air. वो क्या बता रहे, जो लास्ट एक्सपेरिमेंट किया था उसके अकॉर्डिंग क्या बताया कि उन्होंने एनिमल ब्रीथ कर रहा है, यहाँ पे एनिमल है वो भी क्या CO2 release करेगा, एनिमल ब्रीथ कर रहा है वो भी, और कैंडल जल रही है वो भी, दोनों क्या कर रहे हैं, एयर को इफेक्ट पहुंचा रहे हैं। जो एयर है उसके ऊपर कोई ना कोई इफेक्ट पहुंचा रहे हैं, उसको डैमेज कर रहे हैं, उसकी क्वालिटी डैमेज कर रहे हैं, उसकी वजह से उन दोनों के ऊपर एडवर्स इफेक्ट पड़े थे। जो माउस था वो भी मर गया था और जो कैंडल थी वो बुझ गई थी। But when he placed a mint plant in the same bell jar, he found that the mouse stay alive and the candle continue the burn, to burn. जब उन्होंने मिंट प्लांट रख दिया था उसके अंदर, पुदीने का पौधा उसके अंदर रख दिया था, तो उसके बाद माउस है वो भी जिंदा मिला कुछ टाइम बाद जब उसने चेक किया तो, और जब कैंडल है वो भी कंटिन्यूअसली जलती हुई उन्हें मिली। तो जोसेफ प्रिस्टले ने बताया कि एयर है वो एनिमल के लिए भी जरूरी है, प्लांट के लिए भी जरूरी है, और किसी चीज को हम जला रहे हैं तो उसके लिए भी जरूरी। जब प्लांट नहीं रखा था तब तक क्या हो रहा था, एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा था माउस पे भी और जो, अ, कैंडल थी उसके ऊपर भी। वो दोनों कोई ना कोई एक ऐसी चीज रिलीज कर रहे हैं जिसकी वजह से दोनों को नुकसान पहुंच रहा था। कैंडल थी वो भी बुझ गई थी और माउस था वो मर गया था। लेकिन प्लांट के आने के बाद क्या हुआ कि माउस भी हमें जिंदा मिला और कैंडल भी कंटिन्यू, अ, जलती हुई मिली। Priestley hypothesis as follow, plant restore the air whatever breathing animal and burning candle remove. उन्होंने क्या बताया कि प्लांट है वो उस चीज को एब्जॉर्ब कर रहे हैं जो एयर के अंदर जो हार्मफुल सब्सटेंस या हार्मफुल जो भी चीज निकल रही है, जो भी गैस रिलीज हो रही है किसी एनिमल के सांस लेने से या फिर कैंडल, अ, के जलने पे कोई हार्मफुल, अ, गैस रिलीज हो रही थी या कुछ भी व्हाटएवर जो भी रिलीज हो रहा था, उन्हें नहीं पता था CO2 release कर रहे हैं, उन्होंने ये चीज नहीं बताई थी। उन्होंने सिर्फ ये बताया था कि एयर में एक एनिमल की ब्रीदिंग की वजह से या फिर कैंडल की बर्निंग की वजह से जो भी हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज हो रहा था उसको प्लांट एब्जॉर्ब कर रहे हैं और जिसकी वजह से ये त-, तीनों के तीनों सेम पोजीशन में हमें मिले। तो ओवरऑल इन्होंने बताया कि air is essential for the growth of plant. Joseph Priestley ने दो एक्सपेरिमेंट के, उन्होंने बताया कि एयर है वो क्या है, नेसेसरी है किस लिए, आ, आ, जो प्लांट ग्रोथ है उसके लिए, और इसके साथ ही जो हार्मफुल सब्सटेंसेस निकलते हैं एनिमल ब्रीदिंग से या फिर कैंडल को बर्न करने से या किसी और भी चीज को बर्न करेंगे तो उनसे जो भी हार्मफुल सब्सटेंसेस निकलेंगे उनको ये, अ, प्लांट्स हैं वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एयर क्वालिटी को रिस्टोर करते हैं। ये हो गया जोसेफ प्रिस्टले का एक्सपेरिमेंट। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है Jan Ingenhousz, Ingenhousz sorry, Jan Ingenhousz, इन्होंने, अ, एक्सपेरिमेंट किया 1730 टू 1799 तक। इन्होंने क्या बताया कि जो सनलाइट के प्रेजेंस है, सनलाइट की प्रेजेंस है वो एसेंशियल है किसी भी experiment के लिए। और साथ में इन्होंने जो जोसेफ प्रिस्टले वाला experiment था उसी पे काम किया, उसी पे आगे, क्योंकि उन्होंने गैसेज के बारे में नहीं बताया, उन्होंने सिर्फ एयर बोला कि एयर क्वालिटी को रिस्टोर कर रहा है या एयर एयर क्वालिटी को खराब कर रहा है, तो उसके ऊपर उन्होंने बात की। लेकिन जो इंजन हाउस है इन्होंने क्या किया, इन्होंने गैसेज के अलग अलग गैसेज ऑक्सीजन और carbon dioxide उनके बारे में पता किया, साथ में सनलाइट की जो नेसेसिटी है उसके बारे में इन्होंने बताया था। इन्होंने जोसेफ प्रिस्टले वाला जो सेटअप था उसी पे काम करना स्टार्ट किया। पहले उन्होंने उसको डार्क में रखा, फिर उसके बाद सनलाइट में रखा। तो उन्होंने क्या पाया कि डार्क में जो प्लांट है उसमें photosynthesis की process प्रॉपरली नहीं हो पा रही, लेकिन जब उसको सनलाइट में रखा तो फिर क्या हो रहा है, वहां पे जो फंक्शनिंग है वो प्रॉपर चलेगी। दूसरा प्लांट है वो क्या काम कर रहा है, जो एयर है उसको प्यूरिफाई करने का काम कर रहा है, जो हार्मफुल सब्सटेंस निकल रहा था, जो फाउल सब्सटेंस निकल रहा था कैंडल की बर्निंग से, ब्रीदिंग एनिमल से, उसको प्यूरिफाई करने का काम कौन कर रहा है, प्लांट कर रहा है। और जो ऑक्सीजन गैस है वो प्लांट रिलीज कर रहा है, जिसकी वजह से कैंडल है वो भी कंटिन्यूअसली जल रही है और साथ में जो एनिमल है वो भी सरवाइव कर पा रहे हैं। इन्होंने ये experiment कैसे प्रूव किया, एक एक्वेटिक प्लांट लिया इन्होंने, एक एक्वेटिक प्लांट लिया, मान लो ये water के अंदर एक अपने पास एक्वेटिक, इन्होंने ये एक्वेटिक प्लांट लिया एक, और फिर क्या बताया कि भाई जहां जहां भी इधर से सनलाइट का एक्सपोजर हो रहा है, इसके ऊपर सनलाइट है वो आ गिर रही है, डायरेक्ट सनलाइट आ रही है, ये प्लांट के एक्वेटिक प्लांट के अंदर photosynthesis की process चल रही है। तो क्या कर रहे हैं, जहां जहां भी जो सनलाइट पड़ेगी और photosynthesis हो रही है, तो जैसे जैसे एक्वेटिक प्लांट है वो ऑक्सीजन रिलीज करेगा, वहां पे बबल्स की फॉर्मेशन होनी स्टार्ट हो जाएगी। जो water है उसके अंदर बबल्स की फॉर्मेशन होनी स्टार्ट हो रही है, किसकी वजह से, प्लांट ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है उसकी वजह से। तो इन्होंने जो पहले तो इन्होंने बताया कि भाई प्लांट एज अ प्यूरिफायर काम कर रहा है, ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, जिसकी वजह से वो एनिमल भी सरवाइव कर रहा है और कैंडल भी कंटिन्यूअसली जल रही है। फिर ये चीज प्रूव करनी थी इन्होंने, क्योंकि एयर के बारे में तो जो जोसेफ प्रिस्टले थे उन्होंने ही बता दिया था। तो इन्होंने ये प्रूव कैसे कि एक्वेटिक प्लांट लिया, उसके अंदर photosynthesis की process है उसको देखा और क्या क्या बताया कि भाई जो ऑक्सीजन रिलीज हो रही है उसकी वजह से water के अंदर बबल्स की फॉर्मेशन हो रही है। तो सनलाइट है वो भी एसेंशियल है photosynthesis के लिए, और प्लांट्स है वो क्या रिलीज कर रहे हैं, ऑक्सीजन गैस है वो रिलीज करते हैं, जो कि लिविंग बींग्स के लिए जरूरी होती है। Using a similar setup as As one use by Priestley Priestley ने जो सेटअप यूज़ किया था सेम सेटअप इन्होंने यूज़ किया but by placing it once in dark and once in sunlight पहले इन्होंने डार्क प्लेस में उस सेटअप को रखा then उसको सनलाइट में रखा। Jan Ingenhousz in sorry Ingenhousz showed that sunlight is essential to plant process that somehow purify the air fouled by the burning candle and breathing. पहले क्या बताया कि सनलाइट ज़रूरी है photosynthesis के लिए। Photosynthesis होगी तभी क्या कर पाएगा? प्लांट है वो प्यूरिफाई कर पाएगा जो भी फाउल थिंग्स जो भी हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज़ हो रहा है by the candle by the burning of candle and breathing of animal जो भी हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज़ हो रहा है उसको प्यूरिफाई करने के लिए। पहले सनलाइट की प्रेजेंस इन्होंने बता दी, उसके बाद इन्होंने जो एक्वेटिक प्लांट वाला experiment किया और उसके बाद इन्होंने क्या बताया कि ब्राइट सनलाइट के अंदर स्मॉल बबल्स की फॉर्मेशन होगी, जो कि क्या बता रहे कि प्लांट के ग्रीन पार्ट में क्या हो रही है photosynthesis हो रही है और जो बबल्स फॉर्मेशन हो रहे हैं ये किसकी वजह से, ऑक्सीजन की वजह से हो रहे हैं। तो प्लांट है वो क्या रिलीज़ करता है, ऑक्सीजन गैस है वो रिलीज़ करता है। Ingenhousz is an elegant experiment with an aquatic plant. Aquatic plant पे experiment किया, somehow show that in bright sunlight some small bubbles were found around the green part while in dark they did not found. पहले तो ये बताया कि भाई सनलाइट में ही बबल्स की फॉर्मेशन होगी, अगर डार्क में रखेंगे तो नहीं होगी क्योंकि सनलाइट नहीं मिल रही, photosynthesis नहीं हो रही। Later he identified these bubbles to be of oxygen. बाद में उन्होंने क्या बताया कि भाई ये जो बबल्स फॉर्मेशन हो रही है ना water के अंदर, ये किसके है, ऑक्सीजन के बबल्स। ऑक्सीजन रिलीज़ हो रही है तो बबल्स की फॉर्मेशन हो रही है। Hence show that it is only the green part of the plant that should release oxygen. और फिर क्या बताया कि सिर्फ़ पौधे का जो ग्रीन पार्ट होता है वही जो ऑक्सीजन है उसको रिलीज़ करता है। किस वजह से? Photosynthesis की वजह से। सनलाइट ज़रूरी है, ऑक्सीजन रिलीज़ कर रहा है, सिर्फ़ ग्रीनिश पार्ट रिलीज़ कर रहा है। किसने बताया? जैन इंजन हाउस ने। जो जोसेफ प्रिस्ले थे उन्होंने बताया एयर ज़रूरी, उन्होंने गैसेज के बारे में कुछ ज्यादा डिटेल नहीं दी, सनलाइट के बारे में उन्होंने नहीं बताया। जो इंजन हाउस है इन्होंने क्या बताया, सनलाइट भी नेसेसरी है प्लांट photosynthesis के लिए, photosynthesis में ऑक्सीजन रिलीज़ होगी, साथ में ऑक्सीजन उस जो ग्रीनिश पार्ट है प्लांट का सिर्फ़ वहीं से ऑक्सीजन रिलीज़ होती है और कहीं से ऑक्सीजन रिलीज़ नहीं होगी। फिर उसके बाद थे टी डब्ल्यू इंगलमैन, इन्होंने क्या बताया कि भाई सनलाइट से जो अलग अलग रेडिएशंस आते हैं, विबग्योर का मेनली जो प्रिज्म है उसके अकॉर्डिंग यूज़ किया जाता है। तो एक इन्होंने एक प्रिज्म लिया और उसके द्वारा सनलाइट को पास किया गया। तो इन्होंने क्या चीज देखी कि भाई जो ब्लू पार्ट है जो ब्लू पार्ट, लाइट का जो ब्लू पार्ट आएगा उस पे और जो रेड पार्ट है उस पे सबसे ज्यादा photosynthesis हो रही। बहुत सारी रेडिएशंस आती है सनलाइट में, विबग्योर के बारे में आपको पता है अच्छे से। तो विबग्योर के अंदर जो ब्लू वाला पोर्शन है वो और रेड वाला पोर्शन है वो, उसी के अंदर सबसे ज्यादा photosynthesis होती है। इसके लिए इन्होंने कैसे प्रूव किया, इन्होंने एक अ, अ, जो एरोबिक बैक्टीरिया है वो यूज किए, साथ में एल्गी, क्लेडोपोरा एल्गी है उसका यूज किया, ग्रीन एल्गी है क्लेडोपोरा उसका यूज किया। क्या देखा कि भाई water के अंदर जो ग्रीन एल्गी है क्लेडोपोरा एल्गी वो प्रेजेंट है, उसमें photosynthesis process चल रही। जहां पे ब्लू लाइट गिरी और जहां पे रेड लाइट गिरी वहां पे photosynthesis रेट हाई होगा, क्योंकि इन्हीं दो पार्ट्स पे सबसे ज्यादा photosynthesis होती है। और जहां पे photosynthesis ज्यादा होगी वहां पे ऑक्सीजन भी ज्यादा होगी, और एरोबिक बैक्टीरिया कहाँ पे जाके काम करेंगे, जहां पे उनको ज्यादा ऑक्सीजन मिलेगी। तो उन्होंने क्लेडोपोरा ग्रीन एल्गी के साथ एक experiment किया, साथ में उसको एनारोबिक बैक्टीरिया भी वहां पे उस experiment में यूज किए उन्होंने। और फिर उन उन्होंने क्या देखा कि जो विबग्योर के अंदर ब्लू रेज है उसके ऊपर और आर सॉरी रेड वाला जो पोर्शन है उसके अंदर क्या हो रहा है, सबसे ज्यादा एनारोबिक सॉरी एरोबिक बैक्टीरिया है वो जाके वहां पे वर्किंग अपनी कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ब्लू रेडिएशन है वहां पे और रेड रेडिएशन है वहां पे photosynthesis रेट हाई है, सबसे ज्यादा ऑक्सीजन वहां पे रिलीज हो रही है। इन्होंने एक प्रिज्म का यूज किया जहां से लाइट को स्प्लिट किया और फिर आगे क्लेडोपोरा पे ये experiment किया और ये बताया कि ब्लू पार्ट पे और रेड पार्ट पे सबसे ज्यादा photosynthesis होती है। Using a prism, he split light into a spectral component and then illuminated a green algae, Cladophora, placed in a suspension of aerobic bacteria. Cladophora एक प्रिज्म के थ्रू लाइट पास की, क्लेडोपोरा जो ग्रीन एल्गी थी उसका यूज किया, एनारोबिक बैक्टीरिया उनका भी यूज किया। The bacteria were used to detect the site of O2 evolution. उन्होंने bacteria aerobic bacteria aerobic bacteria को तो वही पार्ट चाहिए जहाँ पे ऑक्सीजन, क्योंकि वो तो अपनी पूरी फंक्शन फंक्शनिंग के लिए किसकी किस चीज की रिक्वायरमेंट होती है उनको, एरोबिक बैक्टीरिया की जरूरत, मतलब एरोबिक बैक्टीरिया उसको ऑक्सीजन की जरूरत होती है, तो वो कौन सा जगह ढूंढेंगे, जो ऑक्सीजन इवोल्यूशन वाला पार्ट है वो देखेंगे, और कहाँ पे सबसे ज्यादा ऑक्सीजन रिलीज हो रही थी, जो ब्लू और रेड वाला पार्ट था वहां पे ऑक्सीजन सबसे ज्यादा रिलीज हो रही थी। He observed that bacteria accumulated mainly in the region of blue and red light of split spectrum. उन्होंने क्या चीज देखी कि भाई जो बैक्टीरिया है वो सबसे ज्यादा कहाँ एक्यूमुलेट हो रहे हैं, जो ब्लू रीजन है और रेड लाइट का जो रीजन है स्पेक्ट्रम का, वहाँ पे सबसे ज्यादा एरोबिक बैक्टीरिया है वो जाके एक्यूमुलेट हो रहे हैं। A first action spectrum of photosynthesis was described. It resembled roughly the absorption spectra of chlorophyll A and B. साथ में इन्होंने एक चीज और बताई कि क्लोरोफिल पिगमेंट है वो भी यहाँ पे काम करता है। जो इंगलमैन थे इन्होंने किसके बारे में एक तो ये बताया कि क्लोरोफिल पिगमेंट के बारे में बताया, दूसरा कि सबसे ज्यादा photosynthesis किन रेडिएशंस की प्रेजेंस में होगी, कौन सी लाइट की प्रेजेंस में होगी, ब्लू और रेड की प्रेजेंस में होगी। किस पे काम किया था, क्लेडोपोरा एक जो ब्लू ग्रीन एल्गी थी उसके ऊपर काम किया था और एरोबिक बैक्टीरिया है उनका यूज किया था और उन्हीं की प्रेजेंस में ऑक्सीजन का इवोल्यूशन वो अच्छे से समझ पाए थे। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है जूलियस वॉन सैक्स। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने ग्लूकोज की फॉर्मेशन हो रही है उसके बारे में बताया था और क्लोरोफिल पिगमेंट के बारे में भी इन्होंने बताया था कि भाई प्लांट के एक पर्टिकुलर सेल होती है उसके अंदर कोई ना कोई एक ऐसी चीज है जिससे ग्लूकोज फॉर्मेशन हो रहा है, ग्लूकोज स्टार्च की फॉर्म में स्टोर हो रहा है, वो सारी चीजें इन्होंने यहाँ पे समझाई थी। तो Julius von Sachs provided evidence for the production of glucose. उन्होंने क्या बताया था कि जब प्लांट ग्रो करता है तो क्या ग्लूकोज की फॉर्मेशन होता है, क्योंकि जैसे जैसे प्लांट बड़ा होता जाएगा लीव्स है वो ज्यादा होंगी, लीव्स ग्रीनिश पार्ट ज्यादा है तो photosynthesis रेट ज्यादा होगा। एक छोटा सा पौधा है तीन चार लीव्स है उसमें photosynthesis कम होगा, एक बहुत बड़ा प्लांट है उसके अंदर लीव्स बहुत ज्यादा है तो photosynthesis रेट हाई होगा। तो जैसे जैसे प्लांट बढ़ता जाएगा प्लांट ग्रोथ होती जाएगी, जो प्रोडक्शन है वो ग्लूकोज का इंक्लूड इंक्रीज होता जाएगा। Glucose is usually stored as starch. Plants में ग्लूकोज किस फॉर्म में स्टोर होगा, starch की फॉर्म में स्टोर होता है। His latest study show that green substance in plant. बाद में उन्होंने किसके ग्रीन सब्सटेंस के बारे में कि भाई ग्रीनिश कलर क्यों है प्लांट के अंदर, chlorophyll. As we know it now, आज के टाइम हमें पता है कि भाई क्लोरोफिल है। उन्होंने ये चीज नहीं बता पाए थे कि क्लोरोफिल है, लेकिन उन्होंने ये बताया था कि हाँ ग्रीन सब्सटेंस है उसकी वजह से photosynthesis हो रही है, उसकी वजह से प्लांट फूड फॉर्मेशन कर रहा है। Special is located in a special body, special जगह कहाँ पे, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, प्लांट के अंदर क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ये हमें पता है, बहुत uh, मतलब सिक्स सेवन्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं ये चीज हम। He found that green plant, uh, green part in plants is, uh, is where glucose is made. उन्होंने ये बताया था कि प्लांट का ग्रीन पार्ट है वहां पे क्या होगा, ग्लूकोज फॉर्मेशन होगी।
That the glucose usually stored as starch, और वो ग्लूकोज किसकी फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होगा। जूलियस वॉन सैक इन्होंने बताया था कि भाई ग्रीन पार्ट के अंदर क्या होगा, ग्लूकोज फॉर्मेशन होगा, और ग्लूकोज फॉर्मेशन हो रही है वो किस फॉर्म में प्लांट में स्टोर, starch की फॉर्म में वो वहां पे स्टोर होगी। ग्लूकोज फॉर्म कहाँ होगा, ग्रीन पार्ट में प्लांट के, और दूसरा किस फॉर्म में स्टोर होगा, starch के फॉर्म में वो स्टोर होगा। फिर है कार्नेलियस वोन नील, इन्होंने बताया था water की एसेंशियलिटी कि भाई photosynthesis में water है वो जरूरी है, क्योंकि जो ऑक्सीजन रिलीज हो रही है वो water की वजह से रिलीज हो रही है, ना कि CO2 की वजह से। अगर प्लांट के अंदर water प्रेजेंट होगा तो ही ऑक्सीजन रिलीज होगी। Photosynthesis की जो रिएक्शन है उसमें water अगर एक मेन process चलेगी उसमें water का यूज होगा तो ही ऑक्सीजन रिलीज होगी। इसके अलावा सल्फर वगैरह कोई और सब्सटेंस हम यूज करें, कोई और केमिकल यूज करें तो फिर वो उसी के फ्री मॉलिक्यूल से वो रिलीज करेगा। इन्होंने नील ने H2O की एसेंशियलिटी यहाँ पे बताई थी कि H2O present है अगर photosynthesis process में तभी किसकी ऑक्सीजन की फॉर्मेशन यहाँ पे होगी, अदरवाइज अगर हमने सल्फर या फिर कोई और सब्सटेंस हमने ले लिया तो यहाँ पे ऑक्सीजन की जो फॉर्मेशन है वो नहीं होती है। तो यही चीज इन्होंने यहाँ पे समझाई है। ये जो experiment was based on his study of purple and green color bacteria demonstrated that photosynthesis is essential a light dependent reaction in which hydrogen form a suitable oxidizable compound reduce carbon dioxide to carbohydrate. इन्होंने किस पे काम किया, पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया पे काम किया, photosynthesis की process देखी, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन के बारे में पूरा स्टडी किया। फिर क्या बताया कि भाई photosynthesis है वो रिडक्शनल process है, ये हमने पता है कि हमने बेसिक में पढ़ लिया कि रिडक्शनल process है। और साथ में क्या बताया कि कार्बो carbon dioxide जो यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, six C O two, six C O two plus twelve H two O. तो उन्होंने बताया presence of sunlight and chlorophyll, chlorophyll क्या देता है ये, किस किसकी फॉर्मेशन करेगा, C six H twelve O six plus oxygen, ये रिलीज होता है।
ऑक्सीजन, यही रिलीज होता है। तो क्या बता रहा है कि भाई ये जो सिक्स सी ओ टू हमने यूज किया, carbon dioxide जो यहाँ पे यूज हो रही है किसकी फॉर्मेशन में हेल्प करती है? जो कार्बोहाइड्रेट है उसकी फॉर्मेशन में हेल्प कर रही है, ग्लूकोज फॉर्मेशन में हेल्प कर रही है, ना कि जो ऑक्सीजन रिलीज हो रही है इसकी में। ऑक्सीजन रिलीज होती है किसकी वजह से? जो H two O molecules use हुए उसकी वजह से। यहाँ पे उन्होंने एक दूसरा जो water है उसकी जगह कोई और सब्सटेंस लेके बताया कि अगर यहाँ पे हमने टू एच टू ए ले लिया प्लस सी ओ टू हमने ले लिया तो यहाँ पे एक टू ए के फॉर्म में ये कुछ और सब्सटेंस यहाँ पे रिलीज होगा और यहाँ पे सी एच टू ओ के एक अलग प्रोडक्ट बन जाएगा और एच टू ओ मॉलिक्यूल्स यहाँ पे रिलीज हो जाएंगे। ना यहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज हो रही है और ना ही यहाँ पे ग्लूकोज फॉर्मेशन हो पा रही है। तो ग्लूकोज फॉर्मेशन होती है due to the presence of carbon dioxide and oxygen release होती है due to the presence of H two O. तो नील ने बताया एच टू ओ की प्रेजेंस और सी ओ टू की प्रेजेंस क्यों जरूरी है और किस प्रोडक्ट्स की फॉर्मेशन होती है। तो ये अपने सारे के सारे experiment हो गए जो आपके सिलेबस में कि कौन-कौन से experiment है वो प्रूव करते हैं photosynthesis की जो, अ, नेसेसरी कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था किसके बारे में, सबसे पहले हमने पढ़ा है जो, अ, vearigated लीफ वाला जो experiment था उसमें क्या बताया गया, सनलाइट जरूरी है, ग्रीन पार्ट जरूरी है प्लांट का, starch solution की हेल्प से स्टार्च टेस्ट की वजह से इसको हम वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरा जो experiment है इसमें हमें क्या पता चला कि भाई जो, अ, KOH experiment है इसमें सी ओ टू नेसेसरी है photosynthesis के लिए। जोसेफ प्रिस्टले इन्होंने बताया कि एयर है वो एसेंशियल रोल कर, अ, प्ले करती है प्लांट की ग्रोथ में, और इसके साथ ही इन्होंने कोई चीज बर्न करना है या फिर, अ, कैंडल जो किसी चीज को, अ, प्ला-, अ, बर्न कर रहे हैं या फिर एनिमल्स है वो, अ, ब्रीदिंग कर रहे हैं तो उसमें प्लांट कोई ना कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। ओवरऑल इन्होंने एयर का बताया, ना कि अलग-अलग गैसेज के बारे में बताया। अ, जो इंजन हाउस है इन्होंने क्या बताया कि भाई सनलाइट की प्रेजेंस जरूरी है, साथ में ऑक्सीजन रिलीज होती है और ऑक्सीजन ग्रीन पार्ट है प्लांट का वही रिलीज करता है। इंगलमैन ने क्या बताया कि भाई इंगलमैन ने बताया कि ऑक्सीजन है वो रिलीज हो रही है। इन्होंने क्लेडोपोरा और बै-, अ, एरोबिक बैक्टीरिया का यूज करके यहाँ पे बताया, अ, पूरी process है वो इन्होंने experiment किया था। ऑक्सीजन का इवोल्यूशन हो रहा है और सबसे ज्यादा कहाँ पे कौन सी रेडिएशंस पड़ रही है, जो विबग्योर की ब्लू और रेड लाइट जहाँ पे आ रही है जिस पोर्शन को कवर कर रही है उसी पोर्शन पे photosynthesis की process हाई रेट होता है। सारी रेडिएशंस पे इक्वल रेट नहीं होता, ब्लू और रेड पे सबसे ज्यादा हाई रेट होगा और वहीं पे सबसे ज्यादा ऑक्सीजन है वो प्रोड्यूस होगी। और क्लोरोफिल के बारे में भी इन्होंने कुछ डिटेल बताई थी। जूलियस वॉन सैक्स ने, ने बताया कि भाई जो प्लांट है वो ग्लूकोज को स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करता है और प्लांट का ग्रीन पार्ट है वो ग्लूकोज की फॉर्मेशन करेगा। नील ने बताया कि CO2 जरूरी है कार्बोहाइड्रेट की फॉर्मेशन के लिए एंड H2O जरूरी है ऑक्सीजन की फॉर्मेशन के लिए। ये हो गए सारे के सारे experiments. नेक्स्ट क्लास में हमें लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन के बारे में स्टडी करना। आज की क्लास में इतना ही। Thank you so much, have a nice day.